नमस्कार दोस्तों आउसी के चैनल में आपका स्वावत है आज हम जेंस हाफ स्वेटर के बैक पार्ट की शुल्डर और नेक की कटिंग करेंगे इसको मैंने तीन इंच का बॉर्डर बनाया है उसके बाद इसमें 10 फंदे इंक्रीज किये हैं बॉर्डर पे 104 फंदे थे 10 फंद बनाया है और 18 इंच उसके बार्डर के बाद बनाया है तो टूटल इसकी लेंद्ध हो गई है 21 इंच और अब हम इसमें आर्म होल की कटिंग करते हैं तो चलिए फ्रेंट हम आर्म होल की कटिंग करते हैं तो हम एक फंदा लेंगे, एक और फंदा लेंगे, तो फंदे को एक साथ लेते हुए और बैक लूप से एक सीधा फंदा बनाएंगे, यहां हमने एक फंदा गटा लिया, फिर दो फंदे लेंगे और एक और फंदा गटा देंगे, यहां दूसरा फंदा हो गया, एक और फंद दालेंगे और दोनों फंदों को एक साथ लेते हुए बैक लोग से घटा देंगे तो तीसरा फंदा चौथा फंदा और ये पांचवा फंदा तो हमने टोटल पांच फंदे घटा दिये अब 6 फंदों को हम सीधा बुनते हुए तूसरी साइड में आ जाएंगे तो मैं इतना बुन के आपको दिखाते हुए तो फ्रेंट्स मैंने सभी फंदों को बुन लिया और अब मैं बैक साइड में आ गई हूँ और अब इस साइड में भी हम पांच फंदे दिग्रेज करेंगे फंदों को लिया और एक साथ लेते हुए उल्टा भुनते हुए दो का एक आ एक हुआ एक फिर दो को लिया दो का एक हो दो तीन चार 5 तो हमने 5 फंदे वैक साइड से भी गटा दिये । अब 6 फंदों को उल्टा भुनते हुए हम दूसरी साइड में आ plugins तो बॉर्डर पे हमने 104 फंदे डाले थे और 10 नंबर की सलाई से बॉर्डर बनाया उसके बाद मैंने सलाई चेंज कर ली अब 9 नंबर की सलाई से उपर की बुनाई हो रही है और बॉर्डर के बाद मैंने 10 फंदे इंक्रेस किये अब 6 फंदों को उल्टा बुनते हुए हम दूसरी साइड में आजाएंगे अब मैं फिर सामने की तरफ आ गए तो अब हम 3 फंदे डेक्रेस करेंगे तो फंदों को एक साथ लेंगे और बैक रूप से 2 का एक कर लेंगे एक फंदा घट गया दूसरा फंदा घट गया और ये 3 पंदा घट गया पहली लाइन में हमने 5 फंदे घटाए दूसरी लाइन में हमने 3 फंदे घटाए अब 6 फंदों को सीधा बुनते हुए हम दूसरी साइड में आ जाएंगे तो इतना बुन के मैं आपको दिखाती हूँ तो फ्रेंड हमने सबी फंदों को सीधा बुन लिया अब हम आ जाते हैं रॉंग साइड में तो यहां पे हम अब तीन फंदे घटाएंगे दो फंदों को एक साथ लेंगे और उल्टा बुनते हुए दो गाएग एक फिर दो और ये तीन तो तीन फंदे हमने घटा लिए शेश फंदों को उल्टा बुनते हुए हम दूसरी साइड में आएगे सबी फंदों को उल्टा बुनते हुए मैं वापस सामने की तरफ आई हूँ तो मैंने पांच फंदे घटाया फिर तीन फंदे घटाया और इस लाइन में दो फंदे घटाया जाएंगे दो फंदो को एक साथ लेंगे और सीधा बुंते हुए दो का एक एक फंदा घट गया फिर इसे हम 22 लाइं में ले लेंगे एक फंदे को और ले लेंगे और दो को एक साथ लेते हुए एक सीधा फंदा यहाँ पर हमने दो फंदे घटा दिये अब फिर 6 फंदों को सीधा बंते हुए हम wrong side में आ जाएंगे तो सभी फंदे सीधे बुने जा चुके हैं अब हम फिर wrong side में आ जा रहे हैं तो फिर इस लाइन में हम दो फंदे decrease करेंगे दो फंदो को एक साथ लेंगे उल्टा बुनते हुए दो का एक नेक्स्ट फंदे को भी लेंगे और उल्टा बुनते हुए दो का एक तो यहाँ पे हमने दो फंदे decrease कर लें अब शेश फंदो को हम उल्टा बुनते हुए सामने की तरफ आ जाएंगे अब फिर हम सामने की तरफ आ गया है तो दो फंदों को एक साथ लेंगे और सीधा बुनते हुए दो का एक करेंगे तो यहाँ पे हमने एक फंदे घटा दिये तो हमने पांच, तीन, दो और एक इस तरह गयारा फंदे टोटल घटाया है और शेश फंदों को हम सीधा बुनते हुए दूसरी तरफ आ जाएंगे रॉंग साइड में भी हम एक फंदे घटा देंगे दो का एक साथ लेंगे और उल्टा बुनते हुए दो का एक तो इधर भी हमने गयारा फंदे घटाया है पांच, तीन, दो, एक तो गयारा फंदे हमने एक साइड में और गयारा फंदे दूसरी साइड में घटा दे यानि टोटल बाइस फंदे डिक्रीज हो गया है 104 फंदे थे और 22 फंदे दिक्रीज होने के बाद से अब सलाई पे है 92 फंदे यानि 92 फंदे यानि 92 फंदे अब इन्हें हम दोनों तरब से उल्टा सेधा बुनते हुए अपनी लंबाई पूरी करेंगे तो लंबाई पूरी करके मैं आपको दिखाते हूँ तो देखिए फ्रैंट्स लंबाई मैंने पूरी कर लिए हा पांच तीन दो और एक याने 11 पंदे घटाने के बात मैंने मैंने चर म्साब्सी उविठ है साथ ईंच नक बुन दिया है इन्हें साथ इंच लंबाई पूरी कर ली है, 11 फंदे एक साइड में घटे हैं और 11 फंदे दूसरी साइड में घटे हैं, यानि 22 फंदे घट गये, सलाई पे थे 104 फंदे, 22 फंदे घट गये तो बचे 92 स्टिचेज, 92 फंदे, अब इन 92 फंदो को हम तीन भागों में डिवाइट 28 फंदे इस कंदे पे और 28 फंदे दूसरी कंदे पे और बीच में 36 फंदा यानि 36 स्टीच हम घटा देंगे तो चलिए फ्रेंड्स हम घटाते हैं पहले हम 28 फंदे बुलनेंगे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, सार, आठ, नौ, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, चौदा, पंदरा, सोला, सत्रा, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27 और 28 तो शोल्डर पे हमने 28 फंदे रखे हैं और बीच के 36 फंदे हमें डिक्रीज करने हैं तो हम पहले एक फंदा बुनेंगे फिर एक और फंदा बुनेंगे और पहले वाले फंदे को उठाएंगे और दूसरे वाले फंदे पे चड़ा देंगे तो ये एक फंदा घट गया है इसी तरह हम 36 फंदे घटाएंगे तो 36 फंदे घटा के मैं आपको दिखाते हूँ तो देखिए फ्रेंट्स मैंने 36 फंदे घटा लिये और अब सलाई पे हैं 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 27 और ये एक 28 फंदे तो अब इन्हें हम सीधा बढ़ेंगे अब दोनों कंदे पे 28-28 फंदे बचे हुए हैं तो मैंने सभी फंदे सीधे बुन लिये अब हम आ जाते हैं रॉंग साइड में और अब सभी फंदो को उल्टा बुन लेंगे ये घटाने के बाद ये दूसरा लाइन है पहली लाइन में हमने घटाया ये दूसरा लाइन है और दो लाइन हम और बनाएंगे यानि चार लाइन हम टोटल बनाएंगे ये हमने एक साइड के 28 फंदे बुन लिये अब यहां पे हमें अपना दूसरा थ्रड लगाना पड़ेगा तो मैं थ्रेड लगा ले रही हूँ, तो मैं यहाँ पे एक दूसरा थ्रेड लगा ले रही हूँ इसको हम ऐसे लपिटते जाएंगे ताकि यह बढ़ जाए यह मैंने दो लाइन कम्टेट कर लिया, अब हम सामने की तरफ आ गए हैं और दो लाइन हमें और बुना है, यानि सामने की तरफ से सीधा और पीछे की तरफ से उल्टा तो दो लाइन कम्टेट करके मैं आपको दिखाएंगे। तो देखिए फ्रेंट्स, बैक पार्ट के शोल्डर और नेक के कंटिक कम्टेट हो गए। अब देखिए इस समय इसकी लंबाई देखे तो जहां से हमने डिक्रीजिंग खतम किया है यानि यह पांच, तीन, दो और यहां पर एक फंदा गटा है यहां से हम देखे तो इसकी लंबाई है आठ इंच घटने के बाद से हमने आठ इंच बुनाया है और यह बैक में हमने आधा इंच पहले ही यह गला घटा दिया है यानि चार सलाई पहले ये गला घटाया है, तो इससे क्या होता है, कि जो बैक का बार्डर है, वो गले पे चढ़ता नहीं है, और वो इरिटेट नहीं करता है, तो इस तरह उसकी फिटिंग बहुत ही अच्छी आती है, तो फ्रेंस, बैक पार्ड की बुनाई कम्प्लीट होती है, आशा है, आपको अच्छा लगा होगा, तो अगर ये तरीका आपको अच्छा लगा हो, तो आप भी इस तरीके से अपने स्वेटर को बनाएए, इस वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को अपने दोस्तों और रिष्टेदारों में शेयर केजिए, थैंक्स फर वाचिए में